हेलो एवरीवन, तो भाई मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपका अपना परिवार english by Roshan. ठीक है, इंट्रो थोड़ा सा अलग है। हमेशा जब मैं शुरुआत करता हूं क्लास की तो इंट्रो क्या रहता है, hello everyone, I welcome you all to your YouTube channel English by Roshan. ये मेरा इंट्रो रहता है। आज थोड़ा सा इंट्रो अलग है क्योंकि आज का कॉन्सेप्ट, आज की क्लास भी सबसे अलग है, सबसे हटके है। आज एक सीरीज की मैं, एक सीरीज को मैं स्टार्ट कर रहा हूं। बेसिकली सीरीज क्या है, 101 most important concepts of grammar. आपने थंबनेल देखा, यानी कि grammar के, grammar में जितने भी टॉपिक्स हैं, जितने भी चैप्टर्स कह लो, जितने भी टॉपिक्स कह लो, ठीक है, noun, pronoun, adjective, adverb, conjunction, preposition, tense, voice, narration, जितने भी टॉपिक्स हैं मेरे भाई, सारे के सारे टॉपिक्स मैं इसके अंदर कवर करने वाला हूं। 8 से 9 क्लासेस रहने वाली है सीरीज के अंदर, मैक्सिमम 10 क्लासेस, और इन 10 क्लासेस के अंदर मैं पूरी की पूरी grammar आपको खत्म करा दूंगा। यानी कि अगर कोई बच्चा ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुका है, तैयारी कर चुका है, इंग्लिश वो ऑलरेडी पढ़ चुका है, वो चाहता है रिवीजन करना, तो ये क्लास उसके लिए तो है ही। लेकिन अगर कोई बच्चा चाहता है क्रैश कोर्स, जिसको आप लोग बोलते हो क्रैश कोर्स करना, कि जल्दी से मुझे कुछ ही क्लासेस में मुझे grammar खत्म करके फिर मुझे प्रैक्टिस करना है, तो आपके लिए भी ये कोर्स बिल्कुल है। और इसके अलावा किसके लिए यूजफुल रहने वाला है, खास करके अभी जिन बच्चों का CHSL का एग्जाम होने वाला है कुछ ही दिन में, ठीक है, उनके लिए तो बहुत यूजफुल है, क्योंकि लास्ट टाइम पे अगर आप ये 8-9 क्लासेस जितनी भी हैं अगर आप इनको देख कर चले जाते हो तो पूरा का पूरा grammar आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा। और इतना मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, 100% दावे के साथ कह सकता हूँ कि grammar का ऐसा कोई भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट नहीं है जो मैंने इसके अंदर ना पढ़ाया हो। मैंने सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है मैंने यहाँ पर पढ़ा रखे हैं। ठीक है, हर वो चीज़ जो एग्जाम में आती है, हर वो चीज़ जो एग्जाम से रिलेवेंट है, मैंने इस कॉन्सेप्ट के अंदर डाला है, मैंने इन क्लासेस के अंदर डाला है, क्योंकि मैं खुद से बैठ के अपना कंटेंट तैयार करता हूं ताकि मैं वो चीज़ें आपको प्रोवाइड कर सकूं जो आपके लिए ज़रूरी है। ठीक है, मैं क्या करता हूं, चीज़ों को छांटता हूं, चीज़ों को छानता हूं एक तरीके से, आपके लिए जो बढ़िया होता है उसको निकाल देता हूं एक तरफ, और जो बेकार होता है उसको निकाल के फेंक देता हूं दूसरी तरफ, ताकि आपके पास क्या पहुंचे, क्वालिटी कंटेंट पहुंचे। तो इस सीरीज को मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, सीरीज की क्लास 1 है। बस आप लोगों से एक निवेदन है, मेरा निवेदन ये है, और बड़े प्यार से निवेदन है ये कि आप लोग क्लास देखते हो, अभी पिछली जो मैंने मैराथन चलाई है, जैसे क्लोज, एक क्लोज टेस्ट का मैराथन मैंने चलाया, 2 घंटे के अंदर क्लोज टेस्ट खत्म किया। एक पैराजंबल का मैराथन चलाया, 3 घंटे के अंदर पैराजंबल खत्म किया। तो उन क्लासेस को हजारों बच्चों ने देखा, तीस-तीस हजार बच्चे, पच्चीस-पच्चीस हजार बच्चे उन क्लासेस को देखे, और जो कि बहुत बड़ा संख्या है बच्चों का। लेकिन होता क्या है ना कि सारे बच्चे क्लास को देखते हैं, लेकिन उसका 10% जो बच्चे हैं ना, सिर्फ वही कमेंट करके या वीडियो को शेयर करके जाते हैं, सब्सक्राइब करके जाते हैं। तो मुझे आप लोगों से ये निवेदन करना है कि भाई अगर आपको ऐसा लगे ना, क्लास के एंड तक रहना, अगर आपको ऐसा लगे कि ये क्लास आपके लिए यूजफुल है और अगर आपको लगे कि सामने वाला व्यक्ति आपके लिए मेहनत कर रहा है, तो यार आप उसके लिए कम से कम इतना कर सकते हो कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, आप दूसरे लोगों के साथ में इस क्लास को शेयर कर सकते हो, क्योंकि यूजफुल चीज़ है, वो जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचे उतना ज़्यादा भला होता है बच्चों का। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो बस आप ये कर दिया करो, क्लास को शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब कर लो, ताकि अगली क्लास जब मैं डालूँ तो ऑटोमेटिकली आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, बेल आइकन प्रेस कर लेना। और जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा मेरे लिए मोटिवेटिंग होता है वो होता है आपका कॉमेंट। जब आप वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कॉमेंट कर देते हो ना, और मैं उसको पढ़ता हूँ तो पढ़ते पढ़ते मैं ब्लश करता हूँ। जब आप लिखते हो प्यारे प्यारे कमेंट्स तो मेरे को बड़ा अच्छा लगता है वो देखकर, और उन कमेंट्स को देखकर ना मुझे काम करने की और भी ज़्यादा एनर्जी और, और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, तो बस ये कर दिया करो। क्लास की शुरुआत करते हैं। और एक चीज़ और बता दूं कि मैंने ना क्या किया, चैप्टर वाइज इसको लिया है। जैसे ऐसा नहीं कि रैंडमली एक क्वेश्चन नाउन का आ जाएगा, फिर एक कॉन्सेप्ट प्रोनाउन का, एक एडजेक्टिव का, ऐसे शायद क्या होगा ना कई बच्चे पजल हो सकते हैं। तो मैंने क्या कर दिया, चैप्टर वाइज कर दिया है, ठीक है ना, टॉपिक वाइज कर दिया है। तो आज की जो क्लास है, इस क्लास में कंप्लीट जो Verb है, Verb बेसिक कह लो, Verb एडवांस कह लो, सब कुछ आज की क्लास में पूरा Verb निपटा दूंगा मैं। एक ही क्लास के अंदर पूरा Verb खत्म, यानी कि Verb के जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं मेरे भाई, वो सारे के सारे एक ही क्लास के अंदर क्या है, खत्म है। तो ऐसे मैंने टॉपिक वाइज या चैप्टर वाइज उठाए हैं ताकि इससे क्या हो कि एक बच्चा अगर इस क्लास को देखे तो कहीं ना कहीं उसका एक पूरा चैप्टर भी जो है अपने आप में क्या हो जाए, रिवाइज हो जाए। ठीक है, इस तरीके से मैंने इसको प्रिपेयर किया है। तो आज की क्लास में हम लोग क्या स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं Verb. ठीक है, Verb, Verb के जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जो एग्जाम में आएंगे वो यहाँ पर है। आप क्लास को ध्यान से देखते हुए, अच्छा इसके जो, इसकी जो पीडीएफ है, क्लास की पीडीएफ, वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। ठीक है, टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में है, सबसे टॉप पे आपको दिख जाएगा। तो वहां से जाके आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना। जितनी भी क्लासेस आगे होने वाली हैं, ठीक है, वो आपको टेलीग्राम पे उसकी पीडीएफ जो है मिल जाया करेगी। ठीक है भाई, तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना। आज का जो कॉन्सेप्ट नंबर वन है वो क्या है, forms of verb and active passive. सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं फॉर्म्स ऑफ Verb. एक Verb की जो फॉर्म्स आप आज तक आप लोग पढ़ते आए हो, आप पढ़ते आए हो कि भाई Verb की एक होती है फर्स्ट फॉर्म, एक होती है Verb की सेकंड फॉर्म, एक होती है Verb की थर्ड फॉर्म, एक होती है Verb की फोर्थ फॉर्म और एक होती है Verb की फिफ्थ फॉर्म। यही होता है भाई। Verb कितनी फॉर्म्स आप पढ़ते आए हो, हाँ कि ना? जैसे मैं बोलूं Verb की फर्स्ट फॉर्म क्या है तो आप कहोगे सर जी गो है। अगर मैं बोलूं गो की फर्स्ट फॉर्म आप कहोगे गो है। मैं कहूं गो की सेकंड फॉर्म आप कहोगे सर जी वेंट है। गो की थर्ड फॉर्म आप कहोगे सर जी गॉन है ना। फोर्थ फॉर्म आईएनजी वाली जो फॉर्म होती है उसको क्या बोलेंगे, गोइंग, क्या बोलेंगे। और फिफ्थ फॉर्म क्या होता है, एस ई एस वाली जो फॉर्म होती है, तो गो में ई एस जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, गोज। तो ये Verb की क्या होती है, फॉर्म्स होती हैं। Verb की क्या होती है, फॉर्म्स होती है। अब आपके लिए समझना जरूरी है एक्टिव और पैसिव का कॉन्सेप्ट, क्यों? क्योंकि एग्जाम में इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस दिए जाते हैं। ठीक है, जैसे डायरेक्ट क्वेश्चन की मदद से मैं आपको कॉन्सेप्ट को समझाऊंगा। पहला क्वेश्चन एक बार देखो, the problems that our country has and will face, the problems that our country has, वो problems that our country has and will face, and will face. ये जो विल है ये आपको पता है विल क्या है, एक मॉडल है, विल एक मॉडल है और यहां पर ये हेल्पिंग Verb का काम कर रहा है, हाँ कि ना, हेल्पिंग Verb का काम कर रहा है। और हेल्पिंग Verb के बाद आपको दिखाई दे रहा है फेस जो है क्या है, Verb की फर्स्ट फॉर्म है। क्यों? क्योंकि आप अच्छे से जानते हो कि कोई भी अगर मॉडल हो तो मॉडल के बाद हम क्या लगाते हैं, मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म हम हमेशा लगाते हैं। ठीक है, ध्यान से सुनते चलना, देखते चलना। शुरुआत में हो सकता है बहुत बेसिक वाली चीजें हो जो आपको लगे कि सर हमें तो आता है, लेकिन ट्रस्ट में जैसे जैसे आप क्लास में आगे बढ़ोगे आपका जो थॉट है ना वो थोड़ा सा चेंज होगा, कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आती जाएगी। ठीक है, मॉडल के बाद डायरेक्ट क्या लगाते हैं, we one लगाते हैं। अगर कभी आपको दिख जाए भाई मॉडल के बाद बी लगा हुआ है सर जी, तो बी के बाद मेन Verb की कौन सी फॉर्म आ जाती है, थर्ड फॉर्म आ जाती है, क्योंकि ये बन जाता है पैसिव। ये क्या बन जाता है, पैसिव बन जाता है, ठीक है, ये बन जाता है आपका पैसिव। ओके, ये आपका एक्टिव रहता है और ये आपका क्या बन जाता है, पैसिव बन जाता है, ठीक है। मॉडल के बाद अगर बी लग जाए, एक्टिव में कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि मॉडल के साथ में हैव लगा होता है, कुछ ऐसे मॉडल्स होते हैं जिनके साथ हैव लगा होता है। तो आप जानते हो, नहीं जानते तो बता दूं कि हैज, हैव और हैड के बाद, हैज, हैव और हैड के बाद हमेशा Verb की कौन सी फॉर्म आती है भाई, थर्ड फॉर्म आती है। तो यहाँ पर मेन Verb की थर्ड फॉर्म। नहीं जानते लिख देता हूं, हैज के बाद, हैव के बाद और हैड के बाद Verb की कौन सी फॉर्म लगाते हो, मेन Verb की आप लगाते हो थर्ड फॉर्म। मेरे ख्याल से हर बच्चे को ये बात पता होगी, अगर आपको नहीं पता है तो चिंता का विषय है ये, ठीक है, पता होना चाहिए आपको ये। चलो यहां पर मॉडल के बाद में Verb की फर्स्ट फॉर्म है, तो यहां पर तो मुझे कोई डाउट नजर नहीं आ रहा, कोई एरर मुझे नजर नहीं आ रहा, ठीक है। The problems that our country has and will face are the outcome of the selfishness of our so-called saviors. देखिए एक कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है कि कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि सेंटेंस के अंदर दो अलग-अलग हेल्पिंग वर्ब्स हैं, दो क्या है, अलग-अलग हेल्पिंग वर्ब्स है। जैसे कि देखो यहां पर एक हेल्पिंग Verb आपको दिखाई दे रहा है हैज, दिखाई दे रहा है, हेल्पिंग Verb है, और एक हेल्पिंग Verb आपको दिखाई दे रहा है ये मॉडल जो कि है आपका विल। अगर आपको लगे कि सेंटेंस के अंदर दो हेल्पिंग वर्ब्स हैं, ठीक है, और उन दोनों हेल्पिंग वर्ब्स के बाद हमें Verb की अलग-अलग फॉर्म चाहिए। जैसे आपको पता है कि डिफरेंट डिफरेंट हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, उनके बाद मेन Verb की अलग-अलग फॉर्म्स आती हैं। जैसे मैं आपसे पूछूं इज एम आर के बाद मेन Verb की कौन सी फॉर्म आती है, आप कहोगे सर आईएनजी वाली फॉर्म आती है। Do does के बाद कौन सी फॉर्म आती है, आप कहोगे सर we one वाली फॉर्म आती है, यानी कि बेस फॉर्म आती है। मैं आपसे कहूं हैज have had के बाद कौन सी फॉर्म आती है, आप कहोगे सर थर्ड फॉर्म आती है। मैं आपसे कहूं मॉडल के बाद कौन सी फॉर्म आती है, आप कहोगे सर फर्स्ट फॉर्म आती है। तो चलो मॉडल के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है तो वो तो आपने लगा दिया, लेकिन हैज हैव और हैड के बाद Verb की थर्ड फॉर्म आती है। अब यहां पर क्या होगा, अगर दो हेल्पिंग Verb है लेकिन आपने Verb एक ही लगाया तो इसका मतलब क्या हो जाता है, वो कॉमन बन जाता है, यानी कि हैज के साथ भी ये फेस है और विल के साथ भी फेस है। तो चलो विल के साथ तो ठीक है क्योंकि विल के साथ Verb की फर्स्ट फॉर्म आती है, लेकिन हैज के साथ तो Verb की थर्ड फॉर्म आती है भाई, हाँ कि ना। अगर इसको आप कॉमन बना रहे हो तो वो तो गलत बन जाएगा। यानी कि आप क्या समझे, अगर एक ही सेंटेंस में दो अलग-अलग हेल्पिंग Verb हो और आपको लगे कि दोनों के बाद में Verb की अलग-अलग फॉर्म्स आती हैं, तो आप वहां पर क्या करो, अलग-अलग फॉर्म्स लगाओ, एक ही Verb से काम नहीं चलेगा। तो यहां पर क्या करना पड़ेगा, the problems that our country has faced, यहां पर आपको अलग से क्या करना पड़ेगा, हैज के बाद में आपको ऐड करना पड़ेगा फेस्ड, हैज फेस्ड, ठीक है, has faced the problems that our country has faced, मतलब वो समस्याएं जो हमारी कंट्री ने फेस की हैं एंड will face, और फेस करेगा। समझ में आ रहा है? जो फेस कर चुका है और जो फेस करेगा, फेस कर चुका है यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट में चल रहा है तो हैज have के बाद Verb की थर्ड फॉर्म, और ये आपका फ्यूचर में चल रहा है तो विल शैल के बाद Verb की फर्स्ट फॉर्म। समझ में आ गया? तो ये कॉन्सेप्ट नंबर वन है, ठीक है, कि Verb की जो फॉर्म होती है उसका आपको ध्यान रखना होता है कि कहां पर कौन सी फॉर्म आनी होती है। मॉडल के बाद we one वाली फॉर्म है तो लगा हुआ है, हैज के बाद we three आता तो यहां पर आपको लगा देना है। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मेरा बनाया हुआ क्वेश्चन नहीं है भाई, ठीक है, ये चीज आप समझ गए। आगे बढ़ो। They did not came out victorious, आप अच्छे से जानते हो, जैसे यहां पर एक चीज आपने ये देखा, ऐसी दूसरी चीज यहां पर देखो, डू के बाद, डज के बाद या डिड के बाद हम हमेशा Verb की कौन सी फॉर्म लगाते हैं? Verb की जो बेस फॉर्म होती है, फर्स्ट फॉर्म होती है, हमेशा वो लगाते हैं। डू के बाद, डज के बाद और डिड के बाद Verb की जो बेस फॉर्म होती है, फर्स्ट फॉर्म होती है, वो लगाते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या दिख रहा है आपको? Did, they did not came, ये जो केम है ये Verb की सेकंड फॉर्म है, जो कि नहीं होना चाहिए, जो कि नहीं होना चाहिए। यहां पर क्या होना चाहिए? Verb की फर्स्ट फॉर्म, Verb की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि सही आंसर क्या है? सही आंसर क्या हो जाएगा? केम की जगह पर क्या आ जाएगा? कम। केम की जगह पर क्या आ जाएगा? कम। फर्स्ट फॉर्म क्या होता है? Come. They did not come, ठीक है। They did not come out victorious, yet they were not disappointed, rather satisfied because they had played well, ठीक है। तो do, does और डिड के बाद में क्या लगाते हैं? Verb की फर्स्ट फॉर्म। बहुत बेसिक सी चीज है ये, I hope सबको ये चीज पता होगी, ठीक है। अब यहां पर मैं अगर मैं आपको Verb पढ़ाने बैठ जाऊंगा ना तो एक घंटे में Verb पढ़ाना पॉसिबल नहीं है, या आप भी जानते हो, पढ़े लिखे बच्चों, मैं भी जानता हूँ, क्योंकि Verb को जब मैं कंप्लीट लेक्चर में पढ़ाता हूँ तो कम से कम मुझे Verb के लिए, Verb बेसिक के लिए कम से कम मुझे चाहिए पांच लेक्चर्स, और Verb एडवांस के लिए मुझे कम से कम चाहिए सात लेक्चर्स, यानी कि कम से कम बारह घंटे की क्लास जो होती है ना Verb की, वो होती है। अगर आप Verb को पूरा देखना चाह रहे हो कि सर हमें तो Verb की पूरी क्लास देखनी है, तो प्लेलिस्ट में जाओगे, ए टू जेड में जाओगे, ए टू जेड जो बैच है वहां पे आप देखोगे Verb बेसिक और Verb एडवांस दोनों की पूरी पूरी कंप्लीट क्लासेस पड़ी हुई है। तो अगर आपके पास टाइम है, दो हज़ार पच्चीस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आपको लगता है कि नहीं मुझे तो पढ़ना ही है, तो वहां से जाके पूरा पढ़ सकते हो, ठीक है भाई। इसी चैनल पे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको। ये दो चीजें समझ में आई आपको कि अगर एक सेंटेंस में दो अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स हो, दोनों के बाद अलग अलग Verb के फॉर्म्स की रिक्वायरमेंट हो, तो आप उसके साथ लगाओ अलग अलग, ठीक है, एक ही मत लगाओ। अगर ऐसा हो कि दोनों एक ही जैसी Verb, दोनों एक ही जैसे हेल्पिंग Verb हो, एक ही जैसे का क्या मतलब है कि दोनों के बाद Verb की एक ही फॉर्म आती हो। मान लो यहां पर <coughs> यहां पर मान लो विल है और यहां पर मान लो क्या लिखा होता, यहां पर मान लो लिखा होता डज, क्या लिखा होता? डज। यहां पर मान लो हैज की जगह पर क्या लिखा होता? डज लिखा होता। अब आप अच्छे से जानते हो कि डज के बाद भी we one आता है, अभी मैंने बताया ना, और विल के बाद भी we one, तो ऐसे में क्या हो जाता था, प्रॉब्लम्स that our country. तो पहली बात तो यहाँ पर डज आता नहीं, क्योंकि डज आता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, आप इसको भी समझें, डज आता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, समझ आ रहा है। तो यहाँ पर डज आता नहीं, मैं आपको समझा रहा हूं, मैं आपको समझा रहा हूं, यहाँ पर डज नहीं आ सकता क्योंकि सेंटेंस में हमें प्रेजेंट परफेक्ट की आवश्यकता है, यहाँ पर डज नहीं आ सकता। मैं आपको जस्ट ये बता रहा हूं कि अगर दो ऐसे हेल्पिंग वर्ब्स हों जिनके साथ में Verb की सेम फॉर्म लगती हो, तो वहां पर आप एक ही एक ही बार में Verb लगा दोगे सेकंड वाले के साथ, वहां पर दोनों के साथ Verb लगाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर अलग अलग फॉर्म चाहिए तो अलग अलग आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। समझ गए इतनी सी चीज भाई?
अगला देखो, he complained to the police that his briefcase had been stolen. He complained to the police, उसने पुलिस से कंप्लेन करी that his briefcase had been stolen, ठीक है। थोड़ा सा एक्टिव और पैसिव का बेसिक ज्ञान आपके पास होना चाहिए भाई। एक्टिव में क्या होता है, ठीक है, एक्टिव में एक आपका सब्जेक्ट होता है जो मेन होता है। सब्जेक्ट कौन होता है? डूअर, यानी कि काम को करने वाला, काम को करने वाला जो आपका मेन होता है। और पैसिव में, पैसिव में क्या होता है? सब्जेक्ट जो होता है ना, ठीक है, या तो ये इंपॉर्टेंट नहीं होता, या तो ये इंपॉर्टेंट नहीं होता, या तो सब्जेक्ट क्या होता है? मिसिंग। सब्जेक्ट क्या होता है? मिसिंग होता है, ठीक है, समझ गए। एक्टिव के अंदर जो सब्जेक्ट है वो क्या होता है? इंपॉर्टेंट। सब्जेक्ट क्या होता है? इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। एक्टिव के अंदर सब्जेक्ट आपका इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन पैसिव के अंदर जो आपका सब्जेक्ट है वो इंपॉर्टेंट नहीं होता, या फिर कह सकते हो मिसिंग होता है। जैसे अगर आ, मैं बोलूं कि दिस बिल्डिंग, मैं अगर लिख दूं this building was built in 1870, मैंने लिख दिया this building was built in 1870। मैं आपसे पूछता हूं कि ये सेंटेंस जो मैंने लिखा है ये एक्टिव है कि पैसिव है? तो एक्टिव और पैसिव पहचानने का जो सबसे आसान तरीका वो क्या है कि आप हेल्पिंग Verb को देख लो और Verb की फॉर्म को देख लो। देखो वॉज वर के साथ में आपको कौन सी Verb की फॉर्म दिखाई दे रही है? Verb की थर्ड फॉर्म। तो वॉज वर के साथ Verb की थर्ड फॉर्म का सीधा सीधा मतलब है कि क्या है ये? पैसिव है। क्या है ये? पैसिव है। थोड़ा सा आपको इन चीजों के बारे में ज्ञान होना चाहिए। जैसे भाई देखो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, यहां पर लिख के मैं आपको समझा देता हूं, फटाफट से समझाता हूं, ठीक है। अगर is am are, is am are या वॉज वर के साथ we one और I N G आपको दिखाई दे जाए तो इसका मतलब आपको समझ जाना है कि वो जो सेंटेंस है ना वो एक्टिव में है। किसमें है? एक्टिव में है, एक्टिव वॉइस में है, ठीक है। लेकिन अगर मेरे भाई is am are was were के साथ आपको Verb की थर्ड फॉर्म दिखाई दे जाए तो आप समझ जाना वो क्या है? पैसिव है। क्या है वो? पैसिव है। ये छोटी छोटी चीजें याद कर लोगे ना, देखना आपको कितना बेनिफिट अभी मिलेगा। अभी मैं आपको समझाऊंगा ना, देखना कितना बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। या फिर आपको is M R के साथ या वॉज वर के साथ क्या दिख जाए? बीइंग, और बीइंग के बाद फिर से वही Verb की थर्ड फॉर्म। तो आपको मेन याद रखना Verb की थर्ड फॉर्म। Verb की थर्ड फॉर्म है तो पैसिव है, यहां भी Verb की थर्ड फॉर्म है तो इसको भी सीधा सीधा क्या बोलो? पैसिव बोलो। टेंस बदल जाता है लेकिन रहेगा तो पैसिव है। ये टेंस अलग होता है, ये टेंस अलग होता है, ठीक है। ये इंडेफिनिट होता है, कॉन्टिन्यूस होता है। ये चीज समझ गए प्रेजेंट के बारे में, हाँ कि ना? ये चीज समझ गए भाई? क्लियर है सबको, समझ में आ रहा है? ऐसे अगर मैं बोलूं हैज हैव और हैड, हैज हैव या हैड, अगर इसके साथ में आपको Verb की थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो सीधा सीधा समझ जाना कि क्या है वो, एक्टिव वॉइस में है। किसमें है सेंटेंस? वो एक्टिव वॉइस में है, ठीक है। लेकिन अगर हैज have और हैड के साथ में बीन दिखाई दे जाए और बीन के साथ में we three लगा दिख जाए, बीन के साथ में we three लगा दिख जाए, तब आपको समझ जाना कि बीन आ गया तो इसका मतलब क्या है, वो पैसिव बन गया। क्या बन गया वो? पैसिव बन गया, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे दिख जाए आपको हैज एफ या हैड प्लस बीन और we one plus I N G दिख जाए, क्या दिख जाए? V one plus I N G, V three नहीं है ना, देखो we three नहीं है तो सीधा सीधा क्या एक्टिव है, सीधा सीधा क्या एक्टिव है, क्योंकि कभी भी पैसिव में we one नहीं आता, पैसिव में हमेशा we three आता है। आप कभी भी नोटिस करना, जो पैसिव वॉइस होता है ना उसमें हमेशा Verb की थर्ड फॉर्म आती है, हमेशा Verb की कौन सी फॉर्म आती है? थर्ड फॉर्म आती है। तो ये होता है एक्टिव। देखो टेंस अलग है, ये भी एक्टिव है, ये भी एक्टिव है, टेंस अलग है। ये आपका परफेक्ट टेंस है और ये आपका कौन सा है? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। कौन सा टेंस है? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। इतना समझ में आ रहा है भाई? आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्लियर है हाँ कि ना? समझ में आ रहा है? और आपको पता है पैसिव में ना तो डू आता है, ना डज आता है, ना डिड आता है, पैसिव में नहीं आता ये सब। Do does did passive में नहीं आता। Do does लिख लो इसको भी यहाँ पर, हेल्पिंग Verb जो है ना, do does did, do does did, bracket में लिख भी लो helping verb is not used in, in the passive voice, in the passive voice, ठीक है। पैसिव वॉइस में ये यूज नहीं होता, do does या did passive voice में यूज नहीं होता, ठीक है। इसी तरीके से मैंने आपको बताया, ये तो सिंपल मैंने आपको बता दिया कि भाई will shall, will shall, will shall क्या है? मॉडल है। Will shall क्या है? मॉडल है। तो मॉडल के बाद we one है तो एक्टिव है, मॉडल के बाद we one है तो क्या है? एक्टिव है। बताया था अभी मैंने, we one है तो एक्टिव है। अगर बी लग जाए, क्या लग जाए? Will shall के साथ में क्या लग जाए? बी लग जाए, और बी के बाद क्या लग जाए? We three, तो ये क्या बन जाता है? पैसिव। क्या बन जाता है? पैसिव, ठीक है। ये छोटी सी चीज याद कर लो, आपको बहुत लाभ मिलेगा इससे एग्जाम में, ट्रस्ट मी। अब देखना मैं इसकी मदद से कैसे मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन को मैं आसान करके दिखाता हूँ, ठीक है। आओ जरा इस वाले क्वेश्चन को देखो एक बार, ठीक। अच्छा इस वाले को देखो, वॉज वर के साथ we three दिख रहा है ना, तो आपको याद होना चाहिए कि वॉज वर के साथ कभी भी we three दिख जाए तो मतलब वो पैसिव होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या है ये, पैसिव है। क्या है ये? पैसिव है। अगर ये पैसिव है, आपने इतना पहचान कर लिया कि पैसिव है, इसका मतलब ये जो है ना, ये, ये कभी भी सब्जेक्ट नहीं होगा, ये हमेशा क्या होगा? ऑब्जेक्ट होगा। क्योंकि पैसिव के अंदर सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस नहीं होती है, तो सब्जेक्ट को हम शुरू में नहीं रखते हैं। पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो कभी भी शुरू में नहीं आता, शुरू में क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। शुरू में क्या आता है? ऑब्जेक्ट। पढ़ के देखो इसको, this building was built, इस बिल्डिंग को बनाया गया था, ये बिल्डिंग किसी को नहीं बना रही है, इस बिल्डिंग को ही बनाया गया था। यानी कि बिल्डिंग जो है ना, इसने काम को रिसीव किया था। काम क्या हो रहा है बनाने का, और बिल्डिंग काम को रिसीव कर रही है। काम की डूअर तो नहीं है, काम करने वाली तो नहीं है, ये काम इस पे हुआ है, मतलब ये क्या है? एक्शन को रिसीव करने वाला है, मतलब क्या है? ये ऑब्जेक्ट है। क्या है? ये ऑब्जेक्ट है। अब आप मुझे बताओ इसके अंदर सब्जेक्ट क्या है?
अगर बिल्डिंग को बनाया गया है तो सब्जेक्ट कौन है? अब कई बच्चे कहेंगे सर सब्जेक्ट मजदूर है, लेकिन क्या सेंटेंस में कहीं मैंने लिखा है मजदूर? नहीं लिखा है, यानी कि सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट ही नहीं है। बात मैं कर रहा हूं बिल्डिंग की, बात किसकी कर रहा हूं? बिल्डिंग की बात कर रहा हूं। समझ में आ रहा है? यानी कि क्या है ये पैसिव वॉइस है। पढ़ो जरा इसको। He complained to the police, उसने पुलिस को कंप्लेंट करी that his briefcase, that के बाद देखो that his briefcase had been stolen, his briefcase had been stolen. अब जरा ढंग से देखो, his briefcase, और यहां पर देखो हैड, और यहां पर क्या है बीन, और यहां पर क्या है Verb की third form, had been stolen. तो पहले आप एक्टिव पैसिव पहचानने की कोशिश करो, आसान तरीका होता है। हैड के साथ बीन प्लस Verb की थर्ड फॉर्म, देखना जरा, हैड के साथ बीन, सॉरी हैड के साथ बीन प्लस Verb की थर्ड फॉर्म मतलब पैसिव है, मतलब क्या है? पैसिव है। अच्छा मेरे भाई, अगर ये पैसिव है इसका मतलब ये जो चीज यहां पर लिखी है ऑब्जेक्ट है, ये ये ऑब्जेक्ट है, हाँ कि ना? अभी मैंने समझाया कि अगर ये पैसिव है तो मतलब जो ब्रीफकेस है वो ऑब्जेक्ट है, तो बिल्कुल ठीक है, ब्रीफकेस ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। द ब्रीफकेस या his his briefcase had been stolen, अगर ये पैसिव है इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट है, इसका मतलब ये काम कर नहीं रहा, इसको इस पे काम क्या हो रहा है, इसको काम क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है, यानी कि इसने चुराया नहीं है बल्कि इसी को चुरा लिया गया है। तो उसने पुलिस से कंप्लेंट करी कि उसका जो ब्रीफकेस है चुरा लिया गया था, उसका ब्रीफकेस चुरा लिया गया था। उस ब्रीफकेस ने किसी को नहीं चुराया, उसका ब्रीफकेस ही चुरा लिया गया था, क्योंकि पैसिव है ना, ये ऑब्जेक्ट है ना, यानी कि काम को रिसीव कर रहा है ना ये, ठीक है। एंड that, और ये he was lifted, he was lifted without any money. अब देखो इसको ध्यान से, बहुत ध्यान से देखना, वॉज वर के साथ Verb की थर्ड फॉर्म, वॉज वर के साथ Verb की थर्ड फॉर्म, आओ जरा, इसलिए मैंने कहा याद होना चाहिए। वॉज वर के साथ Verb की थर्ड फॉर्म मतलब पैसिव, ओके पैसिव, ठीक है। अब मुझे बताओ पैसिव है यानी कि ये जो ही है, ठीक है, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है, क्योंकि पैसिव का मतलब है कि अगर शुरू में जो आ रहा है वो कभी भी सब्जेक्ट नहीं होगा, वो हमेशा क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। मतलब ही जो है ना ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। तो क्या लिखा, he was lifted, he was lifted. अब आपको सर बिल्कुल ठीक तो है, ये ऑब्जेक्ट हो गया, he he was lifted without any money, और वो बेचारा रह गया, वो बेचारा वहीं रह गया बिना किसी पैसे के, उसका ब्रीफकेस चोरी हो गया, वो बेचारा रह गया बिना किसी पैसे के। लेकिन एक बार Verb को ध्यान से देखना, यहाँ पर Verb क्या लिखा है, लिफ्ट, यहाँ पर Verb क्या लिखा है, लिफ्ट लिखा है। एक बात बताओ मुझे, लिफ्ट का क्या मतलब होता है? लिफ्ट का मतलब होता है उठाना। लिफ्ट का मतलब क्या होता है, उठाना। जैसे कि मैं इस किताब को उठा सकता हूं, मैं इस किताब को उठा सकता हूं, I can lift this book, ठीक है। आप जाते हो ना किसी बिल्डिंग वगैरह में जाते हो तो लिफ्ट में घुसते हो, तो लिफ्ट क्यों नाम है, क्योंकि वो आप लोगों को उठा के ऊपर लेके जा रही है। एक होता है लीव, लीव का छोड़ना, लीव का मतलब क्या होता है, छोड़ना। जैसे आप लोग बोलते हो ना लीव मी अलोन, मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे अकेला छोड़ दो, लीव मी अलोन। तो एक बात बताओ, उसको उठाया गया था या उसको छोड़ दिया गया था बिना पैसे के? मतलब उसका बेचारे का ब्रीफकेस चोरी हो गया तो उसको उठाने, उसको कोई उठा रहा है ही को, या उसको बिना पैसे के बेचारे को छोड़ दिया गया? तो आपको पढ़ के पता लग रहा है कि बेचारे को बिना पैसे के छोड़ दिया गया, मतलब वहीं पर उसको छोड़ दिया गया, उसके पास कोई पैसा नहीं था। उठाने की तो यहाँ पर कहीं बात ही नहीं हो रही है। तो यहाँ पर भैया लिफ्टेड नहीं आएगा, क्योंकि जो लिफ्टेड है ना, ये जो लिफ्टेड है ये क्या है, ये क्या है? V three of lift, V three of lift, ये लिफ्ट का वी थ्री है, तो यहाँ पर लिफ्ट थोड़ी चाहिए मुझे, यहाँ पर मुझे चाहिए उसको छोड़ दिया गया बिना पैसे के। तो लीव का थर्ड फॉर्म क्या होता है? लेफ्ट होता है। Leave left left, leave left left. तो यहाँ पर लिफ्ट की जगह पर, लिफ्टेड की जगह पर क्या आना चाहिए? यहाँ पर जो सही आंसर है वो क्या आना चाहिए? यहाँ पर आना चाहिए लेफ्ट। क्या आना चाहिए यहाँ पर? लेफ्ट। यहाँ लिख देता हूं मैं, ठीक है, left, leave left left, leave left left. He was left, उसे छोड़ दिया गया बेचारे को विदाउट एनी मनी, बिना किसी पैसे के, मतलब उसके पास कोई पैसे नहीं थे, ऐसे छोड़ दिया गया उसको बेचारे को, ठीक है, उसके पास कोई पैसे नहीं थे। समझ गए? देखो चीजों को जितना गहनता से पढ़ोगे उतना चीजों को समझ जाओगे। अभी स्टार्ट में थोड़ा सा स्लो किस लिए कर रहा हूं, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूं, मैं ये नहीं मान के चल रहा कि मेरी वीडियो को एक्सपर्ट बच्चा देख रहा है, सिर्फ रिवीजन के लिए देख रहा है। मैं ये मान के चल रहा हूं कि मेरी वीडियो को जो बच्चा इस समय देख रहा है वो बच्चा सीखने के लिए आया हुआ है, ठीक है। और ट्रस्ट मी, मैं जिस तरीके से ब्रेक डाउन कर करके चीजों को समझा रहा हूँ, प्योर हिंदी में मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, बिल्कुल ऐसे अंदर घुस के समझाने की कोशिश करता हूँ, ऐसे कि जैसे आप ऑफलाइन में बैठे हो, ठीक है। तो मेरी हमेशा से वही कोशिश रहती है। आ जाओ। Without taking proper care, the doctors could not have been saved this patient who received a bullet injury in the chest. Without taking proper care, बिना प्रॉपर केयर के, the doctors could not have been saved. एक बात बताओ भाई मेरे, यहाँ पर हैव है, यहाँ पर बीन है, यहाँ पर वी थ्री है, ध्यान से देखना जरा, हैव है, बीन है, वी थ्री है, आना जरा इधर, हैव है, कहाँ गया, हैव है, बीन है, वी थ्री है, मतलब पैसिव, ठीक है मेरे भाई, पैसिव, यानी कि अगर मैं इसको पैसिव मान रहा हूं, ठीक है, यानी कि ये जो द डॉक्टर्स है ये तो भैया ऑब्जेक्ट होना चाहिए इसका मतलब। अच्छा अब आप चेक करो क्या सच में ये ऑब्जेक्ट है। विदाउट टेकिंग प्रॉपर केयर, बिना प्रॉपर केयर के डॉक्टर जो थे could not have been saved this patient, doctor इस पेशेंट को नहीं बचा सकते थे। पढ़ के भी तो पता लगता कई बार, मतलब बिना प्रॉपर टेक केयर किए जो डॉक्टर थे इस पेशेंट को नहीं बचा सकते थे, इस पेशेंट को नहीं बचा सकते। एक बात बताओ, डॉक्टर यहां पर काम करने वाला है या डॉक्टर यहां पर काम को रिसीव करने वाला है? ये जो काम यहां पर हुआ है सेव करने का, डॉक्टर ये काम कर रहा है सेव करने का किसी को? ये डॉक्टर काम को रिसीव कर रहा है, काम को रिसीव तो भैया पेशेंट कर रहा है, यानी कि जो डॉक्टर है ये काम को कर रहा है, तो ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये क्या है, सब्जेक्ट है। अगर ये सब्जेक्ट है, अगर ये सब्जेक्ट है तो कुछ ना कुछ तो लोचा है, क्योंकि अगर ये सब्जेक्ट है तो मतलब ये पैसिव नहीं हो सकता। देखो कितनी बारीकी से बात समझी, अगर ये सब्जेक्ट बन गया तो मतलब ये पैसिव नहीं हो सकता, मतलब आपको इसको क्या बनाना पड़ेगा, एक्टिव बनाना पड़ेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो have been plus V three है, हैव बीन ये रहा, have been plus V three है, ये पैसिव है, मुझे इसी को एक्टिव बनाना है, तो इसी का एक्टिव तो ऊपर लिखा हुआ मेरे लाल, बस करना क्या, बीन को हटा देना है। देखो has have had plus V three, has have had plus V three, बस बीन का फर्क है। तो मेरे बच्चे मेरे लाल क्या करना है, यहां से आपको बीन को हटा देना है, लो हो गया सही। Without taking proper care, the doctors could not have saved this patient. <clears throat> बताओ मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर इतनी आसानी से <clears throat> ऐसे ब्रेक डाउन करके कोई समझाता हो तो मुझे बताओ।
मैं हर एक बच्चे का दिमाग जानता हूँ, <clears throat> कौन सा बच्चा किस कॉन्सेप्ट में कहाँ पे आके अटक सकता है, मैं सब जानता हूँ। इसीलिए मैं ज़्यादा कभी भी पढ़ाने में जल्दबाजी नहीं करता। मैं कभी भी अपना ज्ञान दिखाने के लिए यहाँ पर यूट्यूब पे नहीं आता कि मेरे को कितना आता है। अरे भाई मुझे कुछ नहीं आता, मुझे जितना आता है लेकिन वो इनफ है आप लोगों को पढ़ाने के लिए, आपको सिलेक्शन दिलाने के लिए जितना मुझे आता है वो इनफ है, ठीक है। तो इसीलिए मैं चीज़ों को <clears throat> ब्रेक कर करके आराम से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो भैया मेरे मित्र, मेरे बंधु, ये याद कर लेना, बहुत ज़रूरी चीज़ है, आपको पता लग गया क्यों ज़रूरी चीज़ है, इसलिए मैंने समय निकाल के लिख भी दिया इसको, ठीक है। आगे आ जाओ, और सेंटेंसेस है। His team has and is still doing. देखो दो हेल्पिंग Verb है, वही कॉन्सेप्ट जो पढ़ा है, एक हैज है एक इज है, और दोनों के साथ में Verb की अलग अलग फॉर्म्स की रिक्वायरमेंट होती है। हैज के साथ Verb की थर्ड फॉर्म, हमें पता है कि हैज जो है ना अपने साथ में क्या लेता है, Verb की थर्ड फॉर्म, अगर एक्टिव है तो, पैसिव है तो भी Verb की थर्ड फॉर्म ही लेता है हैज तो, ठीक है। और जो इज है ये अगर एक्टिव है तो अपने साथ में क्या लेता है, V one plus I N G, और अगर पैसिव है तो we three लेता है, पैसिव है तो we three लेता है, हाँ कि ना? बोलो समझ में आया कि नहीं आया? तो यहाँ पर तो मुझे पता है कि एक्टिव है, क्योंकि his team has and is still doing, उसकी टीम कर चुकी है और कर रही है, तो मतलब एक्टिव है, क्योंकि ये क्या है, सब्जेक्ट, ये क्या है आपका सब्जेक्ट है, हाँ कि ना? अब एक्टिव है तो मुझे पता कि भैया हैज के बाद मुझे we three चाहिए और इज के बाद मुझे क्या चाहिए, V one plus I N G. तो चलो इज के बाद तो we one I N G लगा हुआ है, is doing लगा हुआ है। इस हैज का Verb कहाँ है, इसका Verb कहाँ है, इसका भी तो Verb लगाना पड़ेगा क्योंकि इसके साथ में Verb की अलग फॉर्म आती है। तो भैया क्या हो जाएगा, हैज के साथ Verb की थर्ड फॉर्म, तो डूइंग की थर्ड फॉर्म क्या होती है, डन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हैज डन, क्या आ जाएगा, हैज डन, ये हो जाएगा। His team has done and still doing, मतलब उसकी टीम कर चुकी है और कर रही है excellent work for the company. समझ में आया? तो दो अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स हैं, दोनों के साथ में Verb की अलग अलग फॉर्म की रिक्वायरमेंट है, तो हमने Verb की अलग अलग फॉर्म जो है वो लगा दी यहाँ पर, ठीक है भाई, समझ में आ रहा है, हाँ कि ना? देखो फिर से मैं वही बात बता रहा था और फिर से वही बता रहा हूँ, रात के बारह बज के छब्बीस मिनट हो रहे हैं, ठीक है, रात के बारह बज के छब्बीस मिनट, और इस समय मैं ये क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कल रात को तीन बजे, साढ़े तीन बजे मैं सोने गया हूँ, ये कंटेंट बना रहा था मैं बैठ के, एक एक चीज़ें आपके लिए प्रिपेयर कर रहा था, एग्जाम्पल्स प्रिपेयर कर रहा था, ठीक है। तो कल भी मुझे समय लग गया था और आज भी ये क्लास रिकॉर्ड करते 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 इसको अपलोड पे लगाते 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 समय हो जाएगा, मुझे लगता है ढाई आज भी बज जाएंगे, दो तीन आज भी बज जाएंगे। और कल मॉर्निंग में मेरा फिर ऑफिस है, मुझे जल्दी उठना है, फिर मॉर्निंग में मेरी लाइव क्लास भी है ऑफिस से पहले। तो मैं इतना क्यों करता हूँ पता है आपको? आज मैं आपको इसका कारण बताता हूँ, आप जो भी बच्चे देख रहे हैं मैं इसका कारण बताता हूँ, और मैं बिल्कुल ना सच बोलता हूँ, बिल्कुल दिल से आप लोगों से जुड़ के एक बात बोलता हूँ। मुझे ना ज़िंदगी में कुछ बहुत बड़ा करना है, बहुत ज़्यादा चीज़ें मुझे ज़िंदगी में अचीव करनी है, और ये मेरी ज़िद है भाई, क्योंकि ज़िंदगी में जिस पड़ाव से मैं गुजरा हूँ, मैंने जिस तरीके से अपना बचपन जिया है, मैं भगवान को हमेशा से मैं उनका शुक्रगुजार रहता हूँ कि मुझे बहुत अच्छा जीवन दिया, ऐसा नहीं कहता कि ख़राब जीवन था, लेकिन जो चीज़ें मैंने बचपन से देखी हैं वो चीज़ें मैंने अभी तक तो बदल दी हैं, ऑलमोस्ट चीज़ें मैंने बदल दी हैं, लेकिन मैं आगे और भी बहुत सारी चीज़ें बदलना चाहता हूँ।
और मेरे को काम करना अच्छा लगता है। सौ बात की एक बात यह कि मुझे काम करना अच्छा लगता है, मुझे आगे बढ़ना अच्छा लगता है, मुझे ग्रोथ करना अच्छा लगता है, ठीक है। मेरा खाली बैठने का मन नहीं करता है। मैं जिंदगी में बहुत कुछ अचीव करना चाहता हूँ, खुल के बोल रहा हूँ मैं, बहुत कुछ अचीव करना है मुझे। मुझे नाम अचीव करना है, मुझे रिकग्निशन अचीव करनी है कि लोग मुझे जाने, ठीक है। मुझे पढ़ाने में अपने आप को प्रूव करना है कि हाँ मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, कैसा हूँ, मेरे को अपने आप को प्रूव करना है। तो बहुत हद तक मैं प्रूव कर चुका हूँ और उसका सबूत ये है कि अलग-अलग जो कंपनीज है, अलग-अलग जो एडटेक कंपनीज है, बड़ी-बड़ी कंपनीज अभी तक मुझे अप्रोच कर चुकी है पढ़ाने के लिए। लेकिन क्योंकि मैंने कहा ना कि खुद का मालिक बनना ज़्यादा अच्छा होता है। एक कहावत है ना कि कोई कहावत है कि महल, दूसरों के महल का नौकर बनने से अच्छा है कि अपनी झोपड़ी का राजा बन के रहे इंसान, तो वही वाली चीज़ है। इसलिए मैं वहाँ नहीं गया, मैं अपना यहाँ हूँ, बेस्ट हूँ और मुझे और मेहनत करनी है। आप लोग भी भाई मेहनत किया करो, ठीक है। जिंदगी में जितना हो जाए मेहनत करो, संघर्ष करो, बहुत ज़्यादा मेहनत करो ताकि जिंदगी में आगे बढ़ सको, ठीक है। चलो, I want to remind you that the letter has already sent to him. I want to remind you, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं that the letter, that के बाद देखो the letter has already sent, देखो मेरे भाई हैज और हैज के बाद Verb की थर्ड फॉर्म, हैज और हैज के बाद Verb की थर्ड फॉर्म। तो ये किस तरफ संकेत कर रहा है? ये संकेत कर रहा है किस तरफ? हैज, हैज के बाद Verb की थर्ड फॉर्म किस तरफ संकेत कर रहा है? एक्टिव की तरफ, हाँ कि ना? एक्टिव की तरफ संकेत कर रहा है। यानी कि अगर ये एक्टिव है तो मेरे बंधु ये सब्जेक्ट होना चाहिए। ऐसी मैंने तो सिंपल तरीका बता दिया आपको क्वेश्चन को करने का। अगर आप इसको एक्टिव मान रहे हो तो मतलब ये सब्जेक्ट होना चाहिए। क्या सेंटेंस में जो Verb है, Verb क्या है? भेजना। क्या लेटर खुद को भेजेगा? अब आप ये बताओ, जो काम है ये काम को करेगा, ये काम को रिसीव करेगा, ये काम का डूअर हो सकता है क्या? काम हो रहा है भेजने का, क्या लेटर खुद को भेज सकता है या लेटर को भेजा गया होगा? लेटर को भेजा गया होगा। तो इतने आप समझदार हो कि आपको पता लग गया कि यार ये एक्टिव तो हो ही नहीं सकता, ये जो है ना ये लेटर, ये सब्जेक्ट तो हो ही नहीं सकता, ये सब्जेक्ट तो हो ही नहीं सकता। ये क्या हो सकता है? ये ऑब्जेक्ट हो सकता है, इसको ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अब अगर ये ऑब्जेक्ट है, सेंटेंस के स्टार्टिंग में अगर ऑब्जेक्ट है तो मतलब ये एक्टिव नहीं हो सकता, ये पैसिव होगा। और एक्टिव का ये क्या है? एक्टिव है। क्या है ये? एक्टिव का रूल है, लेकिन सेंटेंस एक्टिव नहीं है, सेंटेंस क्या है? पैसिव है। सेंटेंस क्या है मेरे भाई? पैसिव है। और पैसिव का रूल क्या होता है? पैसिव का रूल होता है ये जो हैज have लिखा है ना आपने, इसमें बीन और लगाना होता है आपको। टेबल देख लो जरा ध्यान से, हैज have में आपको क्या करना होता है? बीन और लगा देना होता है। तो क्या हो जाएगा? The letter has already been, यहां पर आ जाएगा been, has already been sent, the letter has already been sent. अब ये सेंटेंस बिल्कुल क्या है? करेक्ट है। कितना आसान है पहचानना, ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, अगर आपको नहीं पता हो तो आप छोड़ के आ जाओगे, ठीक है। Our teacher has instructed us, has के बाद Verb की थर्ड फॉर्म, ये संकेत कर रहा है कि भैया ये एक्टिव है, बिल्कुल एक्टिव है, क्योंकि देखो यहाँ पर सब्जेक्ट है तो एक्टिव है। Our teacher has instructed us, हमारे टीचर ने हमें इंस्ट्रक्ट किया है that we must be maintained, we must be maintained. भैया मस्ट क्या है? एक मॉडल है। मस्ट क्या एक मॉडल है। मॉडल के बाद हमने बी लगा दिया और बी के बाद हमने अच्छे बच्चे की तरह we three लगा दिया, मतलब हमने इसको क्या बना दिया भैया? पैसिव। हमने इसको क्या बना दिया? पैसिव। क्योंकि मॉडल के बाद अगर बी लग जावे, देखो इधर मॉडल के बाद अगर बी लग जाए, कहाँ लिखा मैंने पीछे लिखा था, मॉडल के बाद अगर बी लग जाए, we three लग जाए तो पैसिव बन जाता है। अब आपको चेक करना क्या ये पैसिव है। अच्छा, पैसिव का मतलब ये जो वी है ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अब काम देखो क्या है, we must be maintain silence. काम क्या हो रहा है? मेंटेन करने का। हमें साइलेंस मेंटेन करना चाहिए, यानी कि काम को हम कर रहे हैं या हमारे ऊपर काम और हम काम को रिसीव कर रहे हैं। मैंने बोला कि हमारे टीचर ने इंस्ट्रक्ट किया कि हमें साइलेंस मेंटेन करना चाहिए, तो किसको करना चाहिए? हमें करना चाहिए। यानी कि वी क्या है? सब्जेक्ट है। वी यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, वी यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट है। अगर ये सब्जेक्ट है तो सेंटेंस पैसिव नहीं होगा, सेंटेंस क्या होगा? एक्टिव होगा। यानी कि ये रूल हमें नहीं चाहिए, हमें एक्टिव चाहिए। एक्टिव में क्या होता है? मॉडल के साथ ओनली क्या होता है? We one. Model के साथ ओनली क्या होता है भाई? We one होता है। तो हमें ये चाहिए। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा? इस बी को हटाना पड़ेगा और मेंटेन की जगह पर क्या करना पड़ेगा? मेंटेन। खत्म। We must maintain silence, खत्म। We must maintain silence in the museum. इससे कोई आसान तरीका नहीं हो सकता एक्टिव पैसिव के क्वेश्चंस को उड़ाने का, ठीक है, सही करने का और Verb की फॉर्म्स को पहचानने का। I hope ये पहला जो कॉन्सेप्ट है आपके दिमाग में इस तरीके से घुस गया है कि अगर आप इसको भूलना भी चाहोगे तो नहीं भूल पाओगे, ठीक है भाई। <coughs> आगे आ जाओ, कॉन्सेप्ट नंबर टू, मॉडल्स। बहुत अच्छी चीज, बहुत प्यारी चीज, यूज्ड टू। ये एक मॉडल है। बाकी जितने भी मॉडल्स हैं जैसे कैन है, कुड है, वुड है, शुड है, वो तो आपको पता है, वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मुझे लगा तो मैं आपको किसी दिन समझा दूंगा आराम से। जो दिक्कत देते हैं वो तीन है, एक यूज्ड टू है, एक डेयर है और एक नीड है। ये तीन है जो आपको दिक्कत दे सकते हैं। देखो यूज्ड टू के बारे में खास बात है, यूज्ड टू बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। यूज्ड टू जो है ना, एक मॉडल का भी काम करता है और यूज्ड टू आपका एक एडजेक्टिव का भी काम करता है। बहुत ही ध्यान से और आराम से समझोगे तो आपको चीज फटाक से समझ में आ जाएगी। यूज्ड टू एक मॉडल का भी काम करता है, एक एडजेक्टिव का भी काम करता है। जब ये मॉडल का काम करता है तो ये क्या बन जाता है सेंटेंस में? Helping verb. क्या बन जाता है सेंटेंस में ये? Helping verb. और इसकी हिंदी क्या बन जाती है भाई? इसकी हिंदी बन जाती है ताथा तीथी तेथे। क्या हिंदी बन जाती है? ताथा तीथी तेथे। और अगर आप में से किसी ने टेंस पढ़ा हो तो आपको पता होगा हमारे पास एक टेंस होता है पास्ट इंडेफिनिट। कौन सा टेंस होता है? Past indefinite. ये पास्ट इंडेफिनिट जो है ना, ये भी इसी चीज को इंडिकेट करता है। किस चीज को? ताथा तीथी तेथे को, ताथा तीथी तेथे को। समझ में आ गया? यानी कि पास्ट इंडेफिनिट जो है वो क्या करता है? पास्ट के रूटीन को दिखाता है, पास्ट के हैबिट को दिखाता है। तो ये सेम चीज, ये भी वही चीज करती है। अगर यूज्ड टू एक मॉडल का काम कर रहा है तो उसकी हिंदी क्या बनती है? ताथा तीथी तेथे। और ये क्या करता है सेंटेंस में? किसी पास्ट की हैबिट को, या किसी पास्ट के रूटीन को दिखाता है, पास्ट के हैबिट या पास्ट के रूटीन को दिखाता है। यानी कि जो काम पास्ट इंडेफिनिट करता है वही काम यूज टू करता है एक मॉडल के तौर पर। मेरी बात समझ गए? हाँ कि ना समझ गए भाई? अगर यूज्ड टू एक एडजेक्टिव है, अगर यूज्ड टू क्या एक एडजेक्टिव है, तो इसकी हिंदी क्या बन जाती है? आदि होना। हिंदी क्या बन जाती है? आदि होना। <clears throat> आदि होना मतलब जब आपको किसी चीज की आदत होती है तो आप उसके आदि हो जाते हो ना। बोलते हैं ना कि मैं जल्दी सोने का आदि हूं, वो शराब पीने का आदि है, वो घूमने का आदि है, तो आदि होना। जब ये एडजेक्टिव का काम करेगा तो हिंदी क्या बन जाएगी? आदि होना। यानी कि अब ये पास्ट नहीं बनता, अब ये पास्ट नहीं बनता। ऊपर वाले में पास्ट बनता है, नीचे वाले में पास्ट नहीं बनता, नीचे वाले में पास्ट नहीं बनता। पास्ट भी बनता है, प्रेजेंट भी बनता है, ध्यान रखना। ऊपर वाले में केवल पास्ट बनता है, नीचे वाले में पास्ट भी बना सकते हो आप इसको, प्रेजेंट भी, क्योंकि एडजेक्टिव तो किसी भी टेंस में यूज हो सकता है, पास्ट टेंस में भी यूज हो सकता है और प्रेजेंट टेंस में भी यूज हो सकता है। अब एक और जो दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस है, आप अच्छे से जानते हो कि मॉडल के बाद हमेशा क्या लगाते हैं। मैंने अभी बताया था कि मॉडल के बाद हमेशा क्या लगाते हैं? मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म। यानी कि अगर ये एक मॉडल का काम कर रहा है तो हमेशा इसके साथ में क्या लगाते हैं? मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म, मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म। लेकिन अगर ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो हमेशा इसके साथ में क्या लगाते हैं? Verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। ये मेजर डिफरेंस है दोनों में, ध्यान रखना। इतना समझ गए कि यूज टू जो है एक मॉडल का भी काम करता है, एक एडजेक्टिव का भी काम करता है। अगर मॉडल का काम करेगा तो हिंदी क्या बनती है? ताथा तिथि तेथे, यानी कि पास्ट हैबिट या रूटीन को दिखा रहा होता है, और इसके साथ में मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म लगती है। यानी कि जो काम पास्ट इंडेफिनिट करता है वही काम ये यूज टू करता है एज अ मॉडल, ठीक है। और अगर यूज टू के एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो इसकी हिंदी क्या बनती है? आदि होना। और इसके बाद में क्या लग जाता है? We one plus I N G लग जाता है। अब सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि सर हमें पता कैसे चलेगा कि यूज्ड टू कब मॉडल की तरह यूज हुआ है, कब एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है, हमें कैसे पता चलेगा? ठीक है, बताते हैं भाई कैसे पता चलेगा। एक बात बताना, एक एग्जाम्पल लिख रहे हैं, देखना ध्यान से, ठीक है। I am used to sleeping early at night, एक हमने ये लिखा, और एक एग्जाम्पल हम लिखते हैं, I used to play baseball when I was in high school, when I was in high school। ठीक है भाई। अब आप पहचान कैसे करोगे? यहां पर तो देखो मैंने Verb की फॉर्म लिख दी है वी वन I N G, और यहां पर मैंने Verb की फॉर्म लिख दी है वी वन, ये वी वन है, ये वी वन I N G है। तो यहां तो Verb की फॉर्म देख के आप पहचान गए। Verb की फॉर्म देख के पहचानोगे नहीं, गलत है ये, ये अप्रोच गलत है। Verb की फॉर्म देख के थोड़ी पहचानोगे कि ये मॉडल है क्या है, ऐसे नहीं। आपको इसको देख के इसको पहचानना होता है, इसको देख के इसको नहीं पहचानना, फिर गड़बड़ कर बैठोगे, ठीक है। अब समझो मेरी बात को ध्यान से। देखो भाई यहां पर लिखा I am used to, एक बात बताइए जरा मुझे, ये जो एम लिखा है ये क्या है? हेल्पिंग Verb है, ये एम जो लिखा है ये क्या है, हेल्पिंग Verb है। अब आप एक मुझे बात बताओ, क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि दो हेल्पिंग Verb साथ में हो, जैसे इज और कैन, इज और मे, इज और शुड, क्योंकि जितने भी मॉडल है सारे हेल्पिंग Verb है। क्या इज और कैन कभी साथ में होता है? इज कैन, क्या कभी ऐसे आपने देखा इज कैन? नहीं देखा। क्या कभी आपने देखा है आर शुड? कभी आपने देखा है? नहीं देखा। यानी कि दो हेल्पिंग Verb कभी साथ में नहीं होते हैं। तो अगर ये हेल्पिंग Verb है, मुझे पता है ये जो एम है ये क्या है, एक हेल्पिंग Verb है मेरे भाई, हाँ कि ना? अगर ये हेल्पिंग Verb है तो कॉमन सेंस लगाओ कि ये हेल्पिंग Verb नहीं हो सकता। कॉमन सेंस लगाओगे कि जो यूज टू है ये हेल्पिंग Verb नहीं हो सकता, हेल्पिंग Verb नहीं हो सकता। अगर ये हेल्पिंग Verb होता तो मॉडल कहलाता। समझे कितना आसान है? अगर ये हेल्पिंग Verb होता तो मॉडल कहलाता, ये हेल्पिंग Verb नहीं है, इसका मतलब ये एडजेक्टिव है। ऐसे पहचान की जाती है। अब पहचान करने का तरीका समझ गए कि अगर यूज्ड टू के पहले कोई हेल्पिंग Verb दिख जाए मेरे भाई, अगर यूज्ड टू के पहले कोई हेल्पिंग Verb दिख जाए तो सीधा सीधा समझ जाना कि वो एडजेक्टिव है, क्योंकि दो हेल्पिंग Verb साथ में कभी नहीं आ सकते। ठीक है, अगर यूज्ड टू के पहले हेल्पिंग Verb है तो मतलब समझ जाना कि वो क्या एडजेक्टिव है, क्योंकि दो हेल्पिंग Verb साथ में कभी नहीं आ सकते। लेकिन अगर आपको लगे कि यूज्ड टू के पहले कोई हेल्पिंग Verb नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये खुद ही क्या है, हेल्पिंग Verb है, क्योंकि हेल्पिंग Verb और देखो मेन Verb, कितना अच्छा पैटर्न बन रहा है कि नहीं बन रहा है। हेल्पिंग Verb के बाद मेन Verb, और हेल्पिंग Verb इसका मतलब क्या हुआ कि क्या है, ये मॉडल है। हेल्पिंग Verb का मतलब क्या हुआ कि क्या है भैया, ये मॉडल है। ठीक है, हेल्पिंग Verb मतलब मॉडल, समझे कि नहीं? यानी कि यहाँ पर जो यूज्ड टू है ये क्या है, मॉडल है। अब आप चेक करो कि क्या आगे जो मेन Verb की फॉर्म से वो ठीक लिखी है। एडजेक्टिव के साथ मेन Verb की वी वन I N G आती है तो वी वन I N G है, ठीक है सेंटेंस। और मॉडल uh, के साथ में वी वन आता है तो मॉडल के साथ में वी वन लगा हुआ है। यूज टू के साथ में क्या लगा हुआ है, प्ले, क्या लगा हुआ है, प्ले, यानी कि दोनों सेंटेंस करेक्ट है। हिंदी क्या बनती है, अब हिंदी बताओ जरा मुझे। I am used to sleeping early at night, यानी कि I am use to, यहाँ पर यूज टू, यहाँ पर यूज टू का मतलब क्या, आदी होना, मतलब मैं रात को जल्दी सोने का आदी हूँ। हूँ कैसे पता चल रहा है, इस एम से। अगर मैं यहाँ पर वॉज कर देता, I was used to, I was used to sleeping early at night, मतलब मैं रात को जल्दी सोने का आदी था। वॉज भी तो आ सकता है यहाँ पर, कोई दिक्कत थोड़ी है, हमें तो एक हेल्पिंग Verb लगानी है, कोई भी लगा सकते हैं, एम लगा सकते हैं, वॉज लगा सकते हैं, ठीक है। और इसकी हिंदी, अच्छा हिंदी क्या बनी इसकी, आदी होना। इसकी हिंदी क्या बनेगी, ताथा तीती थे थे, यानी कि I use to play baseball when I was in high school. जब मैं हाई स्कूल में था तो मैं बेसबॉल खेला करता था, खेला करता था, खेला करता था। समझ में आ रहा है? इसकी हिंदी क्या बनेगी, ताथा तीती ते थे। और ये क्या दिखा रहा है, पास्ट के रूटीन को या पास्ट के हैबिट को, पास्ट के रूटीन को या पास्ट के हैबिट को दिखा रहा है, हाँ कि ना? समझे कि नहीं समझे? ये डाउट आपका क्लियर हो गया हमेशा हमेशा के लिए। और एक चीज ध्यान रखना मेरे मित्र, मेरे बंधु, मैंने अभी क्या बताया कि जो काम use to as a modal करता है वही काम पास्ट इंडेफिनिट टेंस करता है, और वही काम कौन करता है, वुड, वही काम कौन करता है, वुड।
वुड अगर एज अ मॉडल आप यूज करते हो तो वुड भी सेम काम करता है। देखो तीन चीजें हैं, एक वुड है, एक यूज्ड टू है और एक पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। ये तीनों एक ही तरह का काम करते हैं। क्या करने का काम करते हैं? पास्ट के रूटीन को या पास्ट के हैबिट को बताते हैं। यानी कि अगर मैं आपसे कहूं कि इस सेंटेंस को पास्ट इंडेफिनिट से बना दो, जैसे कि I played baseball, इस सेंटेंस को अगर आप कैसे बना दो, I played baseball, ऐसे कहां पर बनाऊं मैं इसको, जगह नहीं है मेरे पास, यहीं पर बना देता हूं मैं आपको ऐसे और लिख कर बना देता हूं मैं और, ठीक है, I played baseball, I played baseball, तो भी ये सेंटेंस क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, ध्यान रखना, क्योंकि जो काम use to as a modal करता है वही काम पास्ट इंडेफिनिट टेंस करता है। और पास्ट इंडेफिनिट का क्या मतलब होता है, सब्जेक्ट के साथ में मेन Verb की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। तो वही चीज मैंने किया है, देखो सब्जेक्ट आई हो गया, यूज टू हटा दिया मैंने क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट से बना रहा हूं, मेन Verb की सेकंड फॉर्म, तो प्ले का क्या बन जाएगा, प्लेड, क्या बन जाएगा, प्लेड, और आगे जो ऑब्जेक्ट है बेसबॉल। तो यानी कि जो मीनिंग इसकी है वो मीनिंग इसकी है, और वही काम वुड करता है, वुड भी सेम काम करता है। वुड भी क्या करता है, पास्ट की हैबिट या रूटीन को बताने का काम करता है। तो अगर आप यहाँ पर यूज टू की जगह पर वुड भी लगा दोगे, क्या लगा दोगे, वुड। यूज टू की जगह पर यहाँ पर क्या लगा दोगे, वुड, ऐसे लिख लो। यूज टू की जगह पर अगर आप क्या लगा दोगे, वुड, तो वुड भी अपने आप में क्या होगा, वुड भी अपने आप में क्या होगा भाई, वुड भी अपने आप में क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। कैसे बनाओगे, I would play baseball, I would play baseball, कि मैं बेसबॉल खेला करता था, यानी कि वुड, यूज्ड टू और पास्ट इंडेफिनिट एक ही तरह का काम करते हैं। वुड के और भी यूजेस हैं भाई, वुड के बहुत यूज है, ध्यान रखना। यहाँ पर तो वुड का एक यूज मैंने आपको समझाया कि वो पास्ट के रूटीन या हैबिट को भी दिखा सकता है। वुड के बहुत यूज है, जैसे कि जब आप किसी से रिक्वेस्ट करते हो तो क्या बोलते हो, I would like to talk to you, या would you like to have something. तो जब आप किसी को कुछ ऑफर कर रहे होते हो तो वुड लगा देते हो। वुड जो होता है विल के पास्ट का भी काम करता है, यानी कि जब सेंटेंस आपका पास्ट में हो तो विल ना लगाकर वुड लगाते हैं। जैसे कि ही टोल्ड मी, टोल्ड यानी कि पास्ट है, he told me that he would come, he told me that he would come, तो आगे विल ना लगाकर वुड लगाना है। ये सारी चीजें नरेशन में आपने पढ़ी होंगी। तो वुड के बहुत यूज है, यहाँ पर एक यूज मैंने समझाया और मेरे ख्याल से यूज्ड टू जो है ना आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे से कभी भी यूज टू में कभी गलती नहीं करोगे आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नीड और डेयर को समझ लेते हैं। नीड और डेयर को समझ लेते हैं, बहुत जरूरी है समझना। देखो एक चीज ध्यान रखना, नीड और डेयर जो है ना ये भी दो तरीके से यूज कर सकते हो आप इसको। नीड और डेयर एक मॉडल का भी काम करते हैं भाई, जैसे पीछे आपने देखा, और ये मेन Verb का भी काम करते हैं। ये एडजेक्टिव का नहीं, ये मेन Verb का काम करते हैं। ये मॉडल का भी काम करते हैं और ये मेन Verb का भी काम करते हैं। मेरी बात को समझे। मॉडल अगर ये है तो यहां पर ध्यान से सुन लो, only in negative sentence, only in negative sentence. ध्यान रखना, कभी भी नीड या डेयर, कभी भी नीड या डेयर अगर आप एज अ मॉडल यूज कर रहे हो तो पॉजिटिव सेंटेंस में कभी नहीं कर सकते, आप हमेशा नेगेटिव सेंटेंस में यूज करोगे। अगर मैं लिख दूं, अगर ध्यान से देखो, अगर मैं सीधा सीधा लिख दूं कि I need some money, I need some money. मैं आपसे पूछूं कि यहां पर जो नीड है, यहां पर जो नीड है ये भैया मेरे मॉडल है या भैया मेरे मेन Verb है, तो आप आंख बंद करके आंसर दोगे कि सर क्या है ये, ये क्या है आपका मेन Verb है, ये क्या आपका मेन Verb। क्यों? क्योंकि सेंटेंस देखो क्या है, सेंटेंस क्या है देखो, सेंटेंस आपका क्या है, सेंटेंस आपका पॉजिटिव है, सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव है। और पॉजिटिव सेंटेंस में नीड और डेयर के मॉडल होने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। अगर पॉजिटिव सेंटेंस है तो कभी भी नीड या डेयर जो है वो मॉडल की तरह काम कर ही नहीं सकता, मेन Verb की तरह ही काम करेगा। मेन Verb में क्या मीनिंग हो जाती है, नीड की मीनिंग क्या बन जा, ऐसे अलग अलग लिख देता हूं। नीड की जो मीनिंग बन जाती है, ठीक है, वो बन जाती है जरूरत है, जरूरत है या जरूरत करना, जरूरत है या जरूरत करना, ठीक है। और डेयर की हिंदी क्या बन जाती है, साहस या हिम्मत करना, साहस या हिम्मत करना, ठीक है, समझ गए भाई? या जरूरत होना भी कह सकते हो, जरूरत होना, ओके, समझ गए हाँ कि ना भाई? एज अ मॉडल भी यूज कर सकते हो और एज अ मेन Verb भी यूज कर सकते हो, एज अ मॉडल और as a main Verb use कर सकते हो। अगर मॉडल है तो only in positive sentence, model है तो ओनली इन पॉजिटिव सेंटेंस। अगर सेंटेंस नेगेटिव है, अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो आपको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि नेगेटिव में मेन Verb भी हो सकता है, नेगेटिव में मॉडल भी हो सकता है। जैसे मेरे भाई, मैं यहाँ पर लिख दूं आगे, चलो आगे आएगा देखो, जैसे यहाँ पर देखो मैं एक सेंटेंस दिखाता हूं आपको, यहाँ पर देखो इस वाले सेंटेंस को देखो जरा, you need to work hard. अब ये सेंटेंस आपको दिख रहा है क्या है, पॉजिटिव है। ये सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव सेंटेंस है। ये सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव। अगर पॉजिटिव सेंटेंस आ गया और मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बताओ भैया यहाँ पर जो नीड टू लिखा है ये मॉडल है या मेन Verb है, तो आपका सीधा आंसर होगा फटाक से कि सर यहाँ पर मेन Verb है। यहाँ पर क्या है, ये मेन Verb है, क्योंकि पॉजिटिव में मॉडल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी कि यहाँ पर जो नीड टू है ये क्या है, मेन Verb है। ये क्या है, मेन Verb है, हाँ कि ना? अगर ये मेन Verb है, यहाँ पर जो नीड है, टू को हटा दो, टू को, टू पे मैंने वो कर दिया गलती से, टू को हटा दो यहाँ पे, यानी कि यहाँ पर जो नीड है वो क्या है मेरे भाई, मेन Verb। क्या है मेरे भाई, मेन Verb, ठीक है। कैसे पता लग रहा है, क्योंकि सेंटेंस पॉजिटिव है। अब आप अच्छे से जानते हो ये जो वर्क है ये भी एक मेन Verb है, ये भी क्या है, एक मेन Verb है। और आप अच्छे से जानते हो कि दो मेन Verb को ऐड करने के लिए वी ऑलवेज यूज टू, हमेशा हम टू को यूज करते हैं। जब भी हम एक Verb को दूसरी Verb से जोड़ते हैं, एक Verb को दूसरी Verb से जोड़ते हैं तो हमेशा टू की मदद से जोड़ते हैं, ये आप याद रखना, ठीक है। समझ में आ गया? यहाँ पर जो नीड है वो भी मेन Verb है और जो वर्क है वो भी मेन Verb है, क्योंकि सेंटेंस पॉजिटिव है। सेंटेंस क्या पॉजिटिव है, तो यहाँ पर दो Verb को जोड़ने के लिए हमेशा आपको टू यूज करना होता है। हमेशा क्या यूज करना होता है, टू यूज करना होता है, ठीक है। जो जो कॉन्सेप्ट लिख रहा हूँ ना, इसको आप कॉपी में मेरे ख्याल से साथ साथ में नोट कर रहे होगे। अगर आप नहीं कर रहे हो तो आप निहायती डैश हो, क्योंकि देखो जब आप हैंड टू हैंड नोट्स को बनाते हो ना, उसका एक अलग इंपैक्ट आता है। बाद में आप अलग से बैठोगे, है ना, फिर एक एक करके नोट्स बनाओगे, वो गलत है। अभी मैं कितनी सारी चीजें बता रहा हूँ, सोचो पढ़ाते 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 कितनी सारी एक्स्ट्रा चीजें बता रहा हूँ, वो चीजें कौन नोट करेगा? आप नोट करोगे ना, ठीक है ना, समझ में आ रहा है? तो चीजों को नोट करते हुए चलो, इससे क्या होगा ना, देखना grammar के कितने जबरदस्त आपके नोट्स बन जाएंगे। जब आप ये पूरी सीरीज फिनिश कर लोगे और उसके बाद आप अपनी कॉपी को पलट के देखोगे क्या एक गोल्डन सी चीज बन जाएगी। समझ में आ रहा है?